Canada short term visa S X one visa ये स्टडी परमिट की तरह ही है, जैसे लोग कनाडा में पढ़ने जाते हैं। यदि आपका कोर्स छः महीने से कम का होता है तो आपको एस एक्स वन वीज़ा मिलता है। दो प्रकार के कनाडा में Study Visa होते हैं। यदि आपका कोर्स छः महीने से ज़्यादा का है तो आप स्टडी परमिट अप्लाई करते हैं। यदि आपका कोर्स छः महीने से कम का होता है तो आप S X one visa apply करते हैं। आज कनेडियन गवर्नमेंट द्वारा कैप लगाई गई है बच्चों पर, जो भी बच्चे पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, जो भी डिप्लोमा में डिग्री में बच्चे जा रहे हैं, उनके ऊपर कैप लगी है। अटेस्टेशन लेटर का नया फार्मूला आया है। जब तक आपको कोई प्रोविंस अटेस्टेशन लेटर नहीं देगा, आप Study Visa की एप्लीकेशन फाइल नहीं कर सकते। ऐसे में यदि आप S X one visa apply करते हैं, इसके लिए कोई अटेस्टेशन की ज़रूरत नहीं है। बिना अटेस्टेशन लेटर के आप फाइल लगा सकते हैं। यदि आपकी फाइल पिछले 10, 15, 20 दिन के अंदर वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है आपका, तो आप S X one visa apply कर सकते हैं। हमने इसकी प्राइस बहुत कम रखी है ताकि गरीब घरों के बच्चे भी अप्लाई कर सकें। आपको छः महीने से कम का Study Visa मिलेगा। आप छः महीने से कम की पढ़ाई पे जाएंगे, इसकी फीस पंद्रह सौ डॉलर रखी गई है और ये पैसे भी आपसे वीज़े के बाद भरवाए जाएंगे। यदि आपका पिछले छः महीने के अंदर अंदर वीज़ा रिफ्यूज़ भी हुआ है, चाहे Study Visa रिफ्यूज़ हुआ है, विजिटर वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ, आप इसको दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। यदि एस एक्स वन पे जाते हैं, एस एक्स वन में जाने वाले बच्चों को बिना Ielts के एप्लीकेशन की फैसिलिटी होती है। बिना Ielts के आप एस एक्स वन लगा सकते हैं, बिना GIC के लगा सकते हैं। पढ़ाई में गैप है, गैप के साथ भी लगा सकते हैं। हमारे पास 40 साल वाले लोगों के भी एस एक्स वन है, हमारे पास 45 साल उम्र वालों के भी एस एक्स वन है। आप सबसे पहले हमारे ऑफिस पहुंच के हमारे से लगे हुए वीज़े देखिए। बहुत सारे लोग आपको गुमराह करेंगे कि ऐसी कोई कैटेगरी नहीं होती। अप्लाई करने से पहले कनेडियन गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाइए, स्टडी परमिट एप्लीकेशन पे जाइए। स्टडी परमिट एप्लीकेशन पे क्लियर आपको नजर आएगा कि course less than six month और अबव सिक्स मंथ। यदि आपका कोर्स छः महीने से कम अवधि का है तो आप S X one visa apply करेंगे। ये उन गरीब भाई बहनों के लिए जिनके पास पैसों की दिक्कत है।
आज कनाडा जाने के लिए पहले तो 30-35 लाख रुपया चाहिए और आपको ये पैसे पहले भेजने पड़ते हैं। यहाँ ना तो GIC चाहिए और ना ही आपको Ielts चाहिए। स्पेशली उन लोगों के लिए फैसिलिटी है जो पिछले छः महीने के अंदर अंदर वीज़ा रिफ्यूज़ कराया है जिन्होंने, या जिनके अभी जनवरी इंटेक के बाद रिफ्यूज़ल आ रही है। आज मास लेवल पे रिफ्यूज़ल आ रही है पीटी वाले बच्चों की। पीटी में यदि किसी के 60 नंबर से कम है तो मैक्सिमम एप्लीकेशन को रिफ्यूज़ल मिल रही है। यदि आपने पीटी पे फाइल डाली हुई है या पीटी पे आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है, आप अभी हमारे से अप्लाई कर सकते हैं। जो SX1 category है, ये स्टडी परमिट कैटेगरी में नहीं आती, इसके ऊपर आपको अटेस्टेशन का रूल इसके ऊपर लागू नहीं होता। यदि आपको Study Visa ही अप्लाई करना, उसके लिए अभी आपको दो महीने रुकना पड़ेगा। हो सकता है ये अप्रैल में शुरू होता है, हो सकता है मई में शुरू हो। आज के दिन SX1 short term study visa आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है। जितने भी बच्चों की फाइलें रिफ्यूज़ हुई हैं, जिनके पास GIC सर्टिफिकेट है ऑलरेडी, जिनके ऑलरेडी ऑफर लेटर आई हुई है, दो चार कॉलेजों से आप वीज़ा रिफ्यूज़ल ले चुके हैं, हमारे से अप्लाई करिए, हम 1500 डॉलर में आपको अप्लाई कराएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए एक बार दफ्तर विजिट कीजिए या दिए गए स्क्रीन पे नंबर है, इनके ऊपर कॉल करके अपॉइंटमेंट बनाइए। अगर SX1 अप्लाई करते हैं, ये तीन हफ्ते का प्रोसेस है, विद इन थ्री वीक्स आप वीज़ा ले पाएंगे। हमारे ऑफिस में पहुंच के सबसे पहले वीज़े देखिए, यदि हम आपको लगे हुए वीज़े दिखाएंगे तो ही आप अप्लाई करिएगा। चाहते हैं SX1 अप्लाई करना, अभी कॉल करें या सुबह कॉल करके ऑफिस आए। कल संडे है, कल भी ऑफिस ओपन है। आपको SX1 बिना Ielts के, बिना Ielts के, बिना GIC के कनाडा के वीज़े दिखाएंगे पहले, फिर आपका केस अप्लाई करेंगे। आइए कल सुबह मिलते हैं। धन्यवाद। जय श्री राम।